दोस्तों, हम पढ़ रहे हैं कक्षा 11 के विश्व इतिहास विषय का अध्याय 9, जिसका नाम है औद्योगिक क्रांति। और आज के भाग में हम बात करेंगे भाप की शक्ति के बारे में, नहरें और रेलों के बारे में बात करेंगे। इससे पहले कि हम इस भाग में अध्ययन करना शुरू करें, हम देख लेते हैं कि पिछले भागों में हमने क्या पढ़ा है। दोस्तों, ये जो भाग, ये जो अध्याय 9 है, ये है औद्योगिक क्रांति वाला अध्याय। इससे पहले हमने जब इसके पहले भाग में देखा था कि किस प्रकार हम ये इकाई जो चार है, अनुभाग चार है, जो कि आपके इस पाठ्य पुस्तक की अंतिम इकाई भी है, अंतिम अनुभाग भी है। इसमें हम मुख्य रूप से उन बातों का अध्ययन कर रहे हैं जो हमें आधुनिकीकरण की ओर ले जा रही है। यानी यहाँ से आधुनिकीकरण का या आधुनिक काल की शुरुआत यहाँ से मानी जाती है। और वो कौन-कौन से परिवर्तन है जिनकी वजह से मध्यकाल से आधुनिक काल की शुरुआत होती है, उनके बारे में यहाँ पर हम अध्ययन कर रहे हैं। हमने देखा कि उनमें से हम एक जो है परिवर्तन जो है, जो आधुनिक काल की आहट हमें देता है या फिर आधुनिक काल की शुरुआत मानते हैं, औद्योगिक क्रांति, उसका अध्ययन हम इस पाठ में कर रहे हैं। हमने जब शुरुआत की थी तो हमने बताया था कि किस प्रकार ये जो तीनों अध्याय हैं ये आपस में किस तरह से जुड़े हुए हैं। और इसकी शुरुआत में हमने ये भी कहा कि किस प्रकार ये जो अध्याय है इसमें हम क्या-क्या चीज़ों का अध्ययन करेंगे और औद्योगिक क्रांति जो है वो किस प्रकार से इंग्लैंड में ही हुई और आखिर उसके क्या कारण थे कि वो इंग्लैंड में शुरू हुई। और इसके जो दो मुख्य चरण हैं उनमें से जो उसका पहला चरण है यानी कि 1780 से लेकर 1850, 1850 तक का जो काल है, इसमें हम मुख्य रूप से जो क्रांति हुई है वो पहले चरण वाली क्रांति मानी जाती है, औद्योगिक क्रांति, जिसमें जो दो प्रमुख उद्योग थे उनके बारे में हमने चर्चा की थी। एक तो वस्त्र उद्योग के बारे में चर्चा की थी, यानी कपास की कताई और बुनाई के क्षेत्र में क्या-क्या परिवर्तन हुए थे और कपास का जो आयात था किस प्रकार से आ, सस्ते दामों पर किया जाता था औपनिवेशिक साम्राज्य से, और इसके अलावा अपने औपनिवेशिक साम्राज्य में इंग्लैंड जो है उन कपास को किस तरह से वहाँ बेचता था उसके बारे में हमने अध्ययन किया था। इसके अलावा हमने ये भी देखा था कि जो कोयला और जो लोहा उद्योग है वो किस तरह से उसने एक आधारभूत उद्योग की भूमिका निभाई थी औद्योगिक क्रांति में, और वो उनमें क्या-क्या परिवर्तन आए, किस प्रकार हमने देखा था कि किस प्रकार डर्बी जो परिवार था, जो डर्बी फैमिली थी, उन्होंने किस प्रकार लोहे को गलाने की जो तकनीक थी, जो पुरानी तकनीक थी, उसमें क्रांतिकारी आमूलचूल परिवर्तन वो लेके आए, जिसकी वजह से उच्च, उच्च गुणवत्ता का जो लोहा था उसे प्राप्त करना आसान हो गया था और लोहे की जो नई-नई चीज़ें बनाने आसान हो गया था। ये यहाँ तक हमने ये भी देखा जो डर्बी तृतीय जो थे, यानी तीसरे जो डर्बी थे, उन्होंने किस प्रकार दुनिया के पहले लोहे के पुल का निर्माण उन्होंने किया था। तो ये जो लोहे में परिवर्तन आए और कोयले की जो खानों से किस तरह से कोयला जो था, यानी पहले काठ के कोयले का इस्तेमाल किया जाता था, उसके बाद जो लोहे, जो कोक कोयले का इस्तेमाल किया गया, उसकी वजह से लोहे की जो गलाने की पद्धति थी उसमें कई क्रांतिकारी परिवर्तन आए थे। इनके बारे में हमने अध्ययन कर लिया था। अब हम ये देखते हैं कि ये किस प्रकार जो भाप की शक्ति थी उसने किस प्रकार औद्योगिक क्रांति को एक गति दी। इसके अलावा जो नहरें थी और जो रेलें थी उन्होंने भी किस प्रकार से औद्योगिक क्रांति को गति प्रदान की, इसके बारे में हम अध्ययन करेंगे। दोस्तों, जो भा-, भाप की शक्ति थी उसने शुरुआत में हम देखते हैं कि इससे पहले जल की शक्ति का इस्तेमाल किया जाता था, जो कारखाने थे या फिर जो मशीनें, मशीनों का निर्माण था उसमें जल की शक्ति का इस्तेमाल किया जाता था। लेकिन इसके बाद जब भाप की शक्ति के आविष्कार के बारे में लोगों को पता चला या भाप की शक्ति के बारे में लोगों को पता चला तो इसमें कई तरह के आविष्कार यहाँ पर हुए। और सबसे महत्वपूर्ण आविष्कार इसका था भाप की शक्ति के जो इंजन था उसका आविष्कार। हालाँकि हमने आपको पहले के भागों में बता दिया था कि जब भी हम भाप इंजन की बात करते हैं तो आमतौर पर लोगों का मानना होता है कि हम शायद रेल इंजन की बात हम कर रहे हैं, लेकिन दोस्तों इस तरह की बात नहीं है। याद रखिएगा, जब भी हम भाप के इंजन की बात करें, केवल रेल इंजन की बात नहीं है, रेल का इंजन भी बनाया गया था जेम्स वॉट के द्वारा, लेकिन उसके पहले हम ये देख रहे हैं कि जो भाप का इंजन आपको यहाँ पर दिया गया है, क्योंकि भाप की जो शक्ति है वो जो उसकी ऊर्जा होती है वो ज़्यादा होती है जल शक्ति से, इसीलिए इस भाप की शक्ति के इस्तेमाल नहीं, या भाप की जो नई आविष्कार जो हुए थे भाप की शक्ति का, ये उसकी वजह से क्या हुआ कि जो उद्योग थे उनमें उन जो मशीनीकरण जो हुआ था उनमें तेजी आ गई थी, उनकी उत्पादन शक्ति बढ़ गई थी। लेकिन शुरुआत जो है उसकी वो कारखानों में इस्तेमाल नहीं किया जाता था। जो भाप की शक्ति का सर्वाधिक प्रयोग जो किया गया था वो खनन उद्योग में किया गया था। मुख्य रूप से जो लोहे की खानें थी और जो कोयले की खानें थी, वहाँ से जो कोयला निकाला जाता था और लोहा निकाला जाता था, उसके लिए उन खानों में सबसे पहले भाप की शक्ति का इस्तेमाल किया गया या भाप के इंजन का इस्तेमाल किया गया। तो बार बार कह रहे हैं कि याद रखिए, यहाँ भाप का जो इंजन है वो वो इंजन नहीं है जिसको आप रेल इंजन मानते हैं, याद रखिएगा। यहाँ पर आपको एक छवि चित्र यहाँ पर दिया गया है भाप का, भाप के इंजन का। देखिए ये किस तरह का इंजन ये होता है। तो कम से कम ये रेल इंजन तो नहीं है, आप देख सकते हैं कि रेल इंजन तो ये नहीं है, ये भाप का इंजन है। और रेल इंजन के बारे में हम बात करेंगे आगे जाके, लेकिन फिलहाल आप समझिए कि जब भाप की शक्ति की बात हो रही है, भाप के इंजन की बात हो रही है, तो वो रेल इंजन बिल्कुल नहीं। अब भाप की शक्ति की तो औद्योगिकरण के लिए निर्णायक भूमिका इसने निभाई थी। ये जो औद्योगिक क्रांति होती है, ये जो है इसमें सबसे निर्णायक भूमिका इस भाप की शक्ति के आविष्कार ने किया, ये भाप की जो इंजन है उसके आविष्कार की वजह से हुआ। इसने हमने बताया जैसे आपको, इसने जल शक्ति का स्थान, इसने इससे पहले की जो मशीनें होती थी वो जल जल के माध्यम से, जल की शक्ति से, जल ऊर्जा से चलाई जाती थी, लेकिन जब भाप की शक्ति का इस्तेमाल किया गया तो इसका जल की जो शक्ति थी उसका स्थान भाप की शक्ति ने ले लिया। अब भाप शक्ति का सर्वप्रथम इस्तेमाल कहाँ यूज इस्तेमाल किया गया, इसका खनन उद्योग में सबसे पहले इसका इस्तेमाल किया गया। और मुख्य रूप से जो कोयले की खानें थी सबसे पहले, बाद में लोहे की खानों में भी इसका इस्तेमाल होने लगा, लेकिन जो कोयले की खानें थी उनमें सबसे पहले इसका इस्तेमाल शुरू हुआ था। और हम देखते हैं कि किस प्रकार जो कोयले की खानें थी उनसे कोयला निकालने के लिए ये जो इंजन था इसका इस्तेमाल, और सबसे बड़ी समस्या जो कोयले की खानों को थी वो ये था कि उनमें पानी भर जाता था, पानी भरने की समस्या रहती थी इन खानों में। तो पानी भरने की समस्या रहती थी और उस पानी को पंप द्वारा निकालने की जो तैयारी की, जो पानी को बाहर निकालना होता था उन खानों से, उसके लिए ये जो भाप के इंजन थे इनका इस्तेमाल सबसे पहले किया गया। और ये जो पहला भाप का इंजन बनाया गया था वो कौन सा है दोस्तों, थॉमस सेवरी जो थे, थॉमस सेवरी ने सबसे पहले भाप का इंजन बनाया था माइनर्स फ्रेंड के नाम से। माइनर्स फ्रेंड क्योंकि माइने नहीं होती, खाने, जो तो जो खानों में जो लोग होते थे उनकी सहायता के लिए, उनकी सहायता के लिए सबसे पहले माइनर्स फ्रेंड नाम का एक भाप का इंजन बनाया गया था सोलह सौ अट्ठानवे ईस्वी में, याद रखिएगा सोलह सौ अट्ठानवे ईस्वी में पहला भाप का इंजन बनाया गया। उसके बाद थॉमस न्यूकॉमन ने भी एक इंजन बनाया था भाप का सत्रह सौ बारह ईस्वी में। हालाँकि ये अधिक कारगर साबित नहीं हुआ था। तो शुरुआती दो इंजनों के बारे में ध्यान रखिए कि ये भाप के जो इंजन थे, ये खनन उद्योग में इस्तेमाल किए गए थे और विशेषकर कोयले के खान के, कोयले के खान में जो पानी भर जाता था उसको बाहर निकालने के लिए इनका इस्तेमाल किया गया था। लेकिन दोस्तों, सबसे बड़ा जो परिवर्तन आया भाप की शक्ति को लेकर, वो हम देखते हैं जेम्स वॉट के समय की बात है। ये जो भाप के इंजन का आविष्कार पहले भी हुआ, लेकिन जेम्स वॉट ने इसमें एक बड़ा परिवर्तन किया। जेम्स जेम्स वॉट ने क्या किया, इसमें एक विकसित रूप, इस भाप के इंजन का एक विकसित रूप लेकर वो सामने आए, इसका एक बड़ा रूप वो लेकर सामने आए, जो अपने आप में किसी का हिस्सा नहीं था किसी मशीन का, बल्कि वो अपने आप में खुद एक मशीन था। वो क्या था, एक प्रमुख चालक था वो। जेम्स वॉट थे जिन्होंने भाप के इंजन का आविष्कार किया। तो वो जो भाप का, इनका जो भाप का इंजन है वो दूसरे इंजन से किस प्रकार से भिन्न था, ये अपने आप में प्राइम मूवर था, ये अपने आप में एक अलग प्रमुख चालक के रूप में इसका इस्तेमाल किया गया था। और शक्तिशाली जो बाद में इनकी जो ये जो भाप का जो इंजन था जेम्स वॉट का, उसका इस्तेमाल शक्तिशाली मशीनों और कारखानों में इसका इस्तेमाल किया जाने लगा। जबकि अभी तक क्या था, अभी तक इससे पहले इसका इस्तेमाल कहाँ होता था, केवल जो खाने थी, जो लोहे की या कोयले की जो खाने हुआ करती थी, कोयले या लोहे की जो खाने होती थी, उनमें इनका इस्तेमाल किया जाता था। लेकिन जेम्स वॉट ने जो इंजन बनाया था उसके बाद कारखानों में और शक्तिशाली मशीनों को चलाने के लिए भी भाप के इंजन का इस्तेमाल किया जाने लगा। इसके बाद हम देखते हैं कि मैथ्यू बोल्टन नाम के एक व्यक्ति हैं, क्योंकि दोस्तों भाप के इंजन का जो आविष्कार किया गया और भाप के इंजन को जो बनाने का जो खर्चा था बहुत ज़्यादा हुआ करता था, इसीलिए जेम्स वॉट ने क्या किया, अपने मित्र मैथ्यू बोल्टन की सहायता से एक फाउंड्री स्थापित की, एक संगठन उन्होंने बनाया, उसका नाम था सोहो फाउंड्री। तो इन्होंने उस संगठन की सहायता, उस फाउंडेशन के माध्यम से क्या किया, बड़े-बड़े भाप के इंजनों का निर्माण शुरू कर दिया। तो याद रखिएगा मैथ्यू बोल्टन जो है वो कौन है, वो जेम्स वॉट के मित्र है, जिन, जिनकी सहायता से जेम्स वॉट ने क्या किया, सोहो फाउंड्री की स्थापना की है और इसके माध्यम से पूरी दुनिया में उन्होंने भाप के इंजन जो है निर्यात किए, भाप के इंजनों का व्यापार शुरू कर दिया था। अब जेम्स वॉट ने कुछ और भी आविष्कार किए हैं, आपकी पुस्तक में दिए गए हैं। मुख्य रूप से जो जेम्स वॉट हैं वो भाप के इंजन के आविष्कार के लिए जाने जाते हैं, क्योंकि इन प्राइम मूवर नाम का या प्राइम मूवर एक प्रमुख चालक इन्होंने विकसित किया था। लेकिन जेम्स वॉट ने कुछ और भी आविष्कार किए हैं, उनके बारे में भी जान लेते हैं। जैसे कि जेम्स वॉट ने दस्तावेजों की नकल के लिए रासायनिक प्रक्रिया का आविष्कार किया। जो दस्तावेज होते थे उनकी नकल करने के लिए रासायनिक प्रक्रिया से किस प्रकार उनकी नकल की जा सकती है, उनकी कॉपी की जा सकती है, उसका इस्तेमाल, उनकी, उसका आविष्कार भी किसने किया, जेम्स वॉट ने किया। इसके अलावा इन्होंने एक नापने की इकाई का निर्माण भी इन्होंने किया। नापने की इकाई जो कि अश्व शक्ति के बराबर होती थी, हॉर्स पावर के बराबर होती थी, और विश्व में यांत्रिक ऊर्जा के सूचक सर्वत्र के रूप में इसका इस्तेमाल किया जाने लगा। तो जेम्स वॉट का मुख्य रूप से आपको याद रखना है कि इनका जो योगदान है वो भाप के इंजन के आविष्कार में है, लेकिन इसके अलावा भी ये जो दो आविष्कार दिए गए इनको भी आपको याद रखना है।
अब देखते हैं नहरें। तो ये हमने देख लिया भाप की शक्ति के बारे में कि किस तरह से भाप की शक्ति की शुरुआत हुई और भाप की शक्ति का सबसे पहले भाप के इंजन का आविष्कार खानों में किया गया, जो खाने थी लोहे की या फिर कोयले की, सबसे पहले कोयले खानों में किया गया, फिर लोहे की खानों में इसका, इनका इस्तेमाल किया गया। मुख्य रूप से शुरुआत में पानी निकालने के लिए इस्तेमाल किया जाता था, लेकिन उसके बाद जो है बड़े स्तर पर जो मशीनें या कारखानों में जो बड़ी बड़ी मशीनें होती थी उनको चलाने के लिए भी भाप के इंजन का आविष्कार, भाप के इंजन का इस्तेमाल शुरू हो गया, जिसमें जेम्स वॉट की महत्वपूर्ण भूमिका है। अब देखते हैं नहरें। आखिर नहरों ने और रेलवे ने क्या भूमिका निभाई थी? नहरें और रेलें, इनके बारे में बात करेंगे इस भाग में हम। सबसे पहले देखते हैं नहरें। दोस्तों, सर्वप्रथम नहरों का जो प्रयोग था वो कोयला क्षेत्र में होता था, याद रखिएगा। ये सबसे पहले कहाँ इस्तेमाल होता था इसका? कोयला। जैसे अभी हमने देखा था कि भाप के इंजन का सबसे पहले आविष्कार कहाँ किया गया, अगर प्रश्न आ जाता है तो भाप के इंजन का सबसे पहले इस्तेमाल कहाँ किया गया था, तो वो किया गया था खनन क्षेत्र में। वैसे ही सर्वप्रथम नहरों का प्रयोग भी कोयला के क्षेत्र में। कैसे कोयला के क्षेत्र में? कि जो कोयले की खानें होती थी दोस्तों, तो कोयले की जो खानें होती थी वहां से कोयला लेकर उसे शहर के आंतरिक भागों में पहुंचाने के लिए, वहां से कारखानों में कोयला पहुंचाने के लिए नहरों का इस्तेमाल किया जाता था, याद रखिएगा। जैसे मान लेते हैं ये कोयले की खान है, कोयले की जो खानें होती थी उनसे कोयला ले जाकर जो शहर है, मुख्य शहर है, वहां ले जाया जाता था इसको। कोयले के कई इस्तेमाल होते थे वहां पर, ताप के लिए कोयले का इस्तेमाल किया जाता था, कारखानों या मशीनों में कोयले का इस्तेमाल किया जाता था। तो उसके लिए जो कोयले का इस्तेमाल है वो शहरों में होता था। और ये जो नहरें बनाई गई थी शुरू में, इन नहरों के माध्यम से ही ये परिवहन किया जाता था कोयले का। तो शुरुआत में जो कोयला है वो, शुरुआत में जो नहरें हैं वो कोयले के लिए, कोयला क्षेत्रों के लिए इस्तेमाल की गई थी। और जो पहली नहर बनी थी जिसे वर्सली कैनाल कहा जाता है, इंग्लैंड में जो पहली नहर बनी है याद रखिए उसका नाम है वर्सली कैनाल, जो सत्रह सौ इकसठ ईस्वी में जेम्स ब्रिडली द्वारा बनाई गई थी, याद रखना, जेम्स ब्रिडली ने। और ये भी शहरों, ये भी एक नहर थी जो कि शहर को जोड़ रही थी कोयला क्षेत्रों से। दोस्तों, नहरों का जो कहते हैं कि विकास इतना ज़्यादा हुआ यूरोप में एक दौर में कि उसे नहरों उन्माद का युग कहा जाने लगा। और ये मुख्य रूप से सत्रह सौ अट्ठासी ईस्वी से लेकर सत्रह सौ अट्ठासी से लेकर सत्रह सौ छियानवे ईस्वी का जो दौर है उसमें लगभग छियालीस प्रमुख नहरों का इसमें निर्माण हुआ था, जिनकी लंबाई जो है 4000 मील से भी अधिक थी। तो ये जो दौर था सत्रह सौ अट्ठासी से लेकर सत्रह सौ छियानवे ईस्वी का, उसे नहरों उन्माद युग के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि इस काल विशेष में बहुत अधिक मात्रा में नहरों का निर्माण किया गया। अब बात करते हैं रेलों की। तो ये हमने बात कर ली नहरों की, अब बात करें रेलें। रेलें जो है उनके बारे में देखते हैं। प्रथम भाप चलित रेल इंजन कौन सा था, याद रखिए। प्रथम भाप चलित रेल इंजन का नाम है रॉकेट। कम से कम ये तथ्य आपको याद होना चाहिए। पहला भाप से चलने वाला रेल इंजन कौन सा था? रॉकेट था वो। और 1814 ईस्वी में स्टीफेंसन ने इस रेल इंजन को बनाया था। हमने आपको जब भाप के इंजन के बारे में बताया था तो कहा था कि भाप का इंजन का मतलब केवल इतना सा नहीं है कि वो जो इंजन है वो रेलवे इंजन है, बल्कि वो अन्य इंजन के लिए शब्द इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन अब हम बात करेंगे कि जो भाप के जो इंजन थे उनका किस प्रकार रेलवे में इस्तेमाल किया गया। तो रेलें जो थी सबसे पहला कौन सा रॉकेट इंजन, जिसका नाम था रॉकेट भाप का इंजन।
अब रेल परिवहन क्षेत्र के विकास के क्या कारण थे, या रेलवे जो था वो उसका किस तरह से फायदे का सौदा हुआ, या औद्योगिकरण में इसने क्या महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। हमने जब शुरू किया पार्ट तो आपको बताया कि रेलवे जो है, जो रेलवे का आविष्कार है वो एक तरह से औद्योगिकरण का जो है दूसरा चरण है। ये औद्योगिक क्रांति का जो दूसरा चरण है उसमें दूसरे चरण में रेलों का विकास हुआ है। या आप यूँ भी कह सकते हैं कि जब रेलवे का विकास हुआ तो औद्योगिक क्रांति का दूसरा चरण शुरू हो गया था। और इस दूसरे चरण में हालांकि इंग्लैंड ने उतनी महत्वपूर्ण भूमिका नहीं निभाई है, इसमें ये दूसरा चरण जो है वो मुख्य रूप से जर्मनी और अमेरिका जो है, जिसको संयुक्त राज्य अमेरिका कहा जाता है, उसने बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। तो पहली बात तो याद रखिए कि दूसरे चरण की शुरुआत ही रेलवे से होती है। अब अगर जो रेलवे था उसका क्या फायदे थे? रेलवे जो था उसने नहरें जो थी उनका स्थान ले लिया था, क्योंकि जो नहरों का जो जाल था वो केवल शहर के भीतर ही हो सकता था और लंबी दूरी का नहीं हो सकती थी नहरें। और इसके अलावा जैसे कई बार सूखा पड़ता था या बाढ़ आ जाती थी तो उससे प्रभावित होते थे वो। लेकिन जो रेलवे, और इस, एक दूसरी बात यह भी थी कि उसमें ये कमी थी कि वो धीरे चलती थी। जो नहरों में जो जहाज़ या नाव इस्तेमाल किए जाते थे वो काफ़ी धीमी गति से चलती थी और काफ़ी देर लगती थी कोयले को वहाँ शहर के दूसरे हिस्सों में पहुँचाने के लिए। लेकिन जो रेलवे का था उसके क्या फ़ायदे थे, तो ये वर्ष भर उपलब्ध था। हमने देखा कि जो नहरें थी, एक तो जब बारिश नहीं होती थी तो नहरें सूख जाया करती थी और उनमें जो बड़े बड़े जहाज़ चलाना काफ़ी मुश्किल हो जाता था। लेकिन जो ये जो रेलवे था ये वर्ष भर उपलब्ध रहने वाला साधन था। इसके अलावा ये सस्ती थी, सस्ती और तेज, जबकि इसके बनस्पत अगर हम नहरों की बात करें, जो जहाज़ें जहाज़ हुआ करते थे तो वो जहाज़ जो हुआ करते थे पानी के, वो काफ़ी महंगे पड़ते थे। दूसरी बात है कि वो तेज़ नहीं चल पाते थे, तो इसी वजह से उनकी तुलना में रेलवे का विकास हुआ और रेलवे एक तरह से दूसरे चरण में ले गया। तो वर्ष भर उपलब्ध थे और सस्ती और तेज़ थे। इसके अलावा माल और यात्री आवागमन के लिए बहुत ही प्रमुख साधन के रूप में विकसित हुआ बाद में ये। मालों जो माल था उसकी आवाजाही के लिए, परिवहन के लिए या फिर यात्रियों की आवाजाही के लिए बहुत सस्ते साधन के रूप में इस्तेमाल किया जाता था। इसके अलावा रेलवे पटरी और भाप इंजन का आविष्कार हो जाने से भी रेलवे की जो पटरी थी, पहले क्या होता लकड़ी से बनाई जाती थी, लेकिन जब हमने देखा कि लोहे को गलाने की नई पद्धति आ गई थी, यानी जब डर्बी डर्बी परिवार ने पहले लोहे को गलाने की एक नई पद्धति निकाल ली और उसके बाद लोहे की जो अन्य वस्तुएं बनने लगी, तो इसकी वजह से लकड़ी जो रेल पटरी थी उसमें लकड़ी के स्थान पर अब लोहे का इस्तेमाल होने लगा। तो इसलिए बहुत मजबूत बन गई थी और इसमें भारी जो रेलवे, भारी जो ट्रे रेलवे लाइन, भारी भारी जो ट्रेनें थी उस पर चलाई जा सकती थी इसके बाद। इसके अलावा भाप के इंजन के आविष्कार से भी इसमें तेजी आई। भाप का इंजन का आविष्कार हो जाने से क्या हुआ कि जो रेलवे थी उसकी गति काफ़ी तेज हो गई थी। इसके अलावा जो रेलवे और औद्योगिकरण का दूसरा चरण हम प्रारंभ अभी आपको बताया कि दूसरा चरण इसके बाद शुरू हो जाता है। रेलवे द्वारा नहरों का स्थान ले लिया गया। अभी आपको का क्या कारण थे कि रेलवे जो था वो नहरों की तुलना में अच्छा माध्यम था, ज़्यादा उपयोगी माध्यम था, उसके बारे में हमने चर्चा यहाँ पर कर ली।
अब देखते हैं कि रेलवे के क्षेत्र में क्या क्या आविष्कार हुए हैं। रेलवे के क्षेत्र में होने वाले प्रमुख आविष्कारों पर अगर हम यहाँ नजर डालें तो 1771 ईस्वी से लेकर सत्रह ईस्वी ये जो है रेल इंजन पफिंग डेविल, ये जो है पफिंग डेविल नाम का एक रेल इंजन बनाया गया था। उसका आविष्कार किसने किया? वो रेल इंजन किसने आविष्कृत किया था? रिचर्ड ट्रेविक ट्रेविथिक जो है उन्होंने इस इंजन का आविष्कार किया था। पफिंग डेविल नाम का जो रेल इंजन था, फुफकारने वाला दानव इसको हिंदी में कहते हैं, इसका आविष्कार किसने किया है? रिचर्ड ट्रेविथिक जो है उन्होंने इसका आविष्कार किया। इसके अलावा अठारह सौ चौदह इसमें रेल इंजन ब्लचर नाम का रेल इंजन भी बनाया गया था, जो जॉर्ज स्टीफेंसन ने जिसको बनाया था। याद रखिएगा, जॉर्ज स्टीफेंसन ने ब्लचर नाम का रेल इंजन विकसित किया था। इसके बाद सर्वप्रथम जो रेलवे कहाँ चली देख रहे हैं, सर्वप्रथम 1825 ईस्वी में 15 मील प्रति घंटे की रफ्तार से रेल चलाई गई थी। ये विशेषकर स्टॉकटन और डाल डाल्टीगंज जो शहर थे उनके बीच में ये रेलवे चलाई गई थी। जैसे दोस्तों हमने देखा था कि नहरों के उन्माद का एक युग था यूरोप के अंदर, यानी जब नहरों को अत्यधिक मात्रा में नहरों का विकास हुआ, वैसे ही रेलवे के अंदर भी दो उन्माद के युग यहाँ पर है। एक तो छोटा रेल उन्माद युग, दूसरा बड़ा रेल उन्माद। छोटे रेल उन्माद युग की अगर हम बात करें तो ये मुख्य रूप से 1833 ईस्वी से लेकर अठारह ईस्वी तक चला था। दो रेल उन्माद के युग यहाँ पर यूरोप में है। दूसरा जो रेल उन्माद का युग है बड़ा वाला, वो अठारह से लेकर अठारह ईस्वी। तो दो रेल उन्माद के युग यहाँ हम देखते हैं। तो दोस्तों इस प्रकार आज के इस भाग में हमने बात की है मुख्य रूप से भाप की शक्ति और उसके इस्तेमाल का। हमने देखा कि किस प्रकार भाप की शक्ति का शुरुआत में खनन क्षेत्र में इस्तेमाल हुआ और बाद का उसका अन्य क्षेत्रों में इस्तेमाल होने लगा। इसके अलावा हमने देखा कि नहरें शुरुआती जब औद्योगिक क्रांति की शुरुआत हुई तो किस प्रकार नहरें एक प्रमुख साधन बनी औद्योगिक क्रांति के विकास का, और बाद में इसका स्थान रेलवे ने किस प्रकार ले ले लिया और रेलवे में कौन कौन से भाप के इंजन के आविष्कार और किस किस के जो आविष्कार हुए उनके बारे में हमने यहाँ पर चर्चा की है। तो आज के भाग में हमने ये सब कुछ पढ़ लिया है। अगले भाग में हम ये देखेंगे कि किस प्रकार जो नई ये जो औद्योगिक क्रांति आई है इसकी वजह से क्या-क्या परिवर्तन आए लोगों के जीवन में और किस प्रकार से लोगों के जीवन पर सकारात्मक और नकारात्मक प्रभाव पड़े, उनके ऊपर हम आगे के भाग में चर्चा करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।